सब्सक्राइब कीजी पीबी न्यू चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबाईए ये रहा जियो सिम का कहोर आप देख सकते हो कैमेरी के सामने मैंने इसको रखा हुआ है अभी ये आपको लाल कलर में दिख रहा है याने रेड कलर में आपको ये दिख रहा है ग्रीन चैनल कलर रेड है इसको आप जो कलर चाहे वो कलर से चेंज कर सकते हो और इसका फोटो ले सकते हो अभी मैं कैमेरी का और एक दूसरा ट्रिक आपको बताने जा रहा हूँ ये जियो का कवर कैमेरी के सामने रखा हुआ है यहाँ पर अभी इसमें में कोई अलग फोटो एड कर देता हो देखिएगा इसमें एक अलग फोटो एड हो गई है ये कैमेरी के सामने है यहाँ पर आपको कुछ अलगी फोटो दिखाई दे रही है इसमें suppose आपको कोई अलग photo add करने होगी simply इस पे click किजएगा click करने के बाद यहाँ पे gallery से हम जो photo ले लेंगे वो photo वहाँ पे add हो जाएगी देख सकते हो आप आप आपने जो photo select गिए वो photo जियो sim के cover में आ गई है आपको वीडियो के शुरुवात में ही मैंने दो ट्रिक बताए जो आप अपने कैमेरे से कर सकते हो अभी ये कैसे पॉसिलिबल है इसके लिए आपको किसकी जरुरत पड़ेगी ये करने के लिए आपके फास कौन सा एप्लिकेशन होना चाहिए इस वीडियो को अन तक देखिएगा मैं आपको सब कुछ डीटेल जानकरी इस वीडियो में प्रोवाइड करूँगा आप स्टेप बाइ स्टेप उसको फॉलो किजिएगा आप अपने कैमेरे से बहुत कुछ कर सकते हो बिल्कुल यूनिक तरीका में इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हो सबसे पहले आपको जाना होगा आपके प्लेश्टोर में प्लेश्टोर में जाने के बाद आपको इस एप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लेना होगा इसकी link आपको नीचे description में भी मिल जाएगी इस application को install करने के बाद application open कर लिजे application open करने के बाद यहाँ पे आपको simple सा interface आ जाएगा दिख जाएगा यहाँ पे आपको video, camera, magic color और blue screen यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे सबसे पहले हम video से start करते हैं video पे जैसे हम click करेंगे, video पे click करने के बाद आपका camera application open हो जाएगा यहाँ पे आपको पता होगा, आप suppose कोई photo खीचते हो photo खीचने के बाद उसको बाद में दूसरे application में जाके effect देते हो लेकिन इस application का ऐसा नहीं है, आप इसी application में directly effect दे सकते हो इस goal round जिसे shape पे click किज़ेगा, उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे आपको धेरो सारे effects मिल रहे हैं, आप जो चाहे वो effects अपने photo या video में लगा सकते हो यहाँ पे देखिएगा आपको धेरो सारे effects मिल रहे हैं, आपको photo निकालने के बाद या video निकालने के बाद उसमें effect डालने की जरूरत नहीं इसे application में directly effects आप add कर सकते हो उसके बाद उपर आपको अलग-अलग type के video converter मिल रहे है जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पे bookie effect मतलब यहाँ पे आपका photo रहेगा उसके बाद automatically back side में blur हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे धेरो सारे effect से आप एक-एक करके इसको try कर सकते हो यह effect भी है आपका जो object रहेगा उसके आजूबजो में black color जैसा आ जाएगा उसके बाद soft focus में यहाँ पे देखिएगा इस तरह का effect से zoom blur में इस तरह का effect साएगा उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे effect से उसके बाद fish eyes में आपका जो object होगा आपका जो photo होगा वो कुछ इस तरह से दिखेगा इसके लिए आपको camera में अलग lens लगाने पड़ती है लेकिन यह application को यहाँ पे lens लगाने की जरुरत ने आपके application में यह आपको system मिल जाता है यहाँ पे आपका flip-lop का आपको अलग सा option मिल जाता है देखिएगा इस तरह से आप video निकाल सकते हो directly उसके बाद और है कि इसमें इसमें भी आप यह editing कर सकते हो directly आपके video को video shoot करते time में बाद में आपको object का के लिए color आपको change करना होगा तो देखिएगा directly इसा color change हो गया आपको कुछ भी अलग-अलग type की effect चाहिए होगे तो सभी effects आपको इसमें मिल जाएंगे यहाँ पर धेरो सारे effects से एक-एक करके आप try कर सकते हो अपनी video या photo में shoot करने के लिए देखिएगा यह water effect नीचे आपका image कुछ अलग type का यहाँ पर दिखेगा यहाँ पर बहुत सारे effects से आपको जो try करना होगा एक-एक करके आप try कर सकते हो देखिएगा यह rain effect से उसके बाद यह rain effect से मतलब आपको ऐसा लगए बारिश चल भी बारिश के सामने खड़े होके आप कोई video shoot कर रहे हो यहाँ पर आपको अलग type का effect लगाने की जरूरत नहीं आपके phone में video shoot करने के बाद बाद में effect डालने की जरूरत नहीं यह directly तबी effects आपके phone में लगा देगा तो यहाँ पर धेरो सारे effects से और यहाँ पर नीचे आप अपने videos में editing करने की जगह यहाँ पर directly video edit करके ही shoot कर सकते याँ पे आप इनको चेक कर सकते हो याँ पे भैक चले जाते हैं दो सबसे पसंद है यह दो पसंद आये इस तरह का object आपको आपके सामने रखना है, यहाँ पर आपको वीडियो चलता रहेगा, देखिएगा वीडियो चलता रहेगा, और आपको जो कदर change करवाना होगा, उस पर आपको double click screen पर करना होगा, तो यहाँ पर मैं double click कर देता हूँ, तो उसके बाद देखिएगा, यहाँ पर बाजू में आपका जो object का color रहेगा, वही रहेगा, सिर्फ आपका जो object जिस पर आपने double click किया था, उसका color change हो जाएगा, इस पर आपको click करना है, और इसको change करना है, मतलब आपका object यहाँ पर change हो जाएगा, इस तरह से, तो इसमें आपको कोई भी photo खिचना होगा, उसका color change करना होगा आपको, तो आप directly photo खिचते टाइम में उसका color change कर सकते हो, यह इसकी facility है, उसके बाद जो blue screen वाला है, यह मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, इस पर suppose click कर दिया मैंने, click करने के बाद, आपको जिस object पे, आपको कोई image लगानी है, या आपको कोई वहाँ पे change करवाना है, तो उस object पे आपको double click करना होगा, suppose मुझे red color पे एक करना है, तो मैं red color पे double click करूँँगा, उसके बाद देखिएगा, यहाँ पे जो by default photo था, वो यहाँ पे आ गया है, इसके बाद आपको, suppose gallery में से कोई photo यहाँ पे add करना होगा, तो gallery पे click कीजेगा, gallery पे click करने के बाद, यहाँ पे आपके gallery में जो photo होगा, उस photo को आप वहाँ पे add कर सकते हो, देखिएगा, यह photo यहाँ पे add होगा, आपके phone में जो भी photo होगा, वो directly आप add कर सकते हो, यहाँ पे object में, मतलब आपका जो photo होगा, वहाँ पे आपको, यहाँ पे green screen या blue screen लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, directly आप अपने photo में, कोई भी effect या कोई भी image एड कर सकते हो, इस application की मदद से, यही काम इस application का है, यह application आपको अगर photographic करने ही, अगर आप वीडियोग्राफिक करते हो, तो यह application आपके लिए बहुत ज़ादा फायदेशीर साबित होगी, इस application को जरूर install करिएगा, और इस application के, इस application से अलग-अलग type के photo कीचिएगा, वीडियो शूट करिएगा, इस application को इंस्टॉल करने के लिए, डिस्क्रिप्चन में लिंक दीगए, सिंप्ली वहाँ पे क्लिक करकी, इस application को आप इंस्टॉल कर सकते हो, अगर आप को यह वीडियो पसंद आयोगा, तो यह वीडियो को लाइक करिएगा, शियर करिएगा, इस चैनल को जरूर सब्स्क्राइब करिएगा, तो मिलते हम अगरे वीडियो में, तब तक यह जहींद वंद्यमातरम,